कि गौतम बुद नगर के सभी नगरवाश्यों से मैं ये बताना चाहूँगा कि कोरोना के विशे पे हमारे प्रदेश शाषन पूरी तरह से कटिवद्ध है। ऑनरेबल सीयम इसमें लगाता रिव्यू कर रहे हैं। हमारे चीफ सेटी लगाता रिव्यू कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात इसमें आ रही है कि किस तरह की चीज़ें फॉलो की जाएं। तो मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि साचना देश को क्लिरली पढ़ लीजी। उन स्टेप्स में सारे सुलूशन्स हैं। और जो एक्सिप्शन्स हैं उसके लिए हम लोग कटिपद्ध हैं। उसको भी देखेंगे। आपकी जिले में सेंपल की विवस्था पूरी तरह से हैं। लेकिन सेंपल उनहीं का होगा जो विदेशों से आये हैं। या जो उनके कॉंटेक्ट में हैं और उनको इस तरह के सिंप्टम्स दिखाई कर रहे हैं। इसके लिए CMO और CMS लगातार आप उनसे संपर कर सकते हैं। नमबर्स उनके दे रखे हैं। दूसरा क्वारंटीन करने की दो फिसल्टीज हैं। जो लोग विदेशों से आये हैं पहले अपने घर में अपने आपको 14 दिन के लिए क्वारंटीन करें। लेकिन जिनके सिंपल्स आये हैं उनको हम सकारी विवस्था में कर रहे हैं। हमारे पास 300 बेट की फिसल्टी है। 200 बेट की फिसल्टी और बढ़ने जा रही है। आज के दिन में 55 लोग उसमें हैं और इसमें भी कोई हमारे पास कमी नहीं है। इसके अत्रिक्त तीसरी विस्था ये हैं कि जिन लोग के positive cases पाए गए हैं इन सबी को हम जिम्स में रख रहे हैं जिसमें 20 बेट की विस्था हैं आज के दिन में 7 लोग हैं। इसके अलावा Super Specialty Hospital में भी हैं। साथ ही साथ यहां के दो leading hospitals और medical insurance ने हमको 20-20 बेट का assure किया है। हम शिक रही एक और 300 बेट का hospital attach करने जा रहे हैं। इसमें भी जिला प्रशाच्चन किसी तरह की कमी नहीं होने देगी। लेकिन सबसे महत्पूर बात है कि इस घड़ी में समाच के सभी stakeholders, societies सभी को आगे आना चाहिए और self-restraint in a mature, calm and positive way रखना चाहिए। किसी तरह की negativism न करें। किसी तरह की उकसावे और wrong और false news और fake news में न आएं। और जो साशन और प्रशाचन आपसे कह रहा है उसको mature तरीके से करें, social distancing करें, बहुत अधिक भीड़बार कहीं न लगाएं। आपकी सारी minimum essential counties market में available है, सभी को उपलब्द कराई जाएगी, किसी चिंता के आवश्यक्ता नहीं है। लेकिन फिर भी मैं एक बार अवश्य कहना चाहूँगा, कि आप इस समय यहां का समाज देख रहा है, अपने डायतों को इस घड़ी में अवश्य पालंग करें। सरकार और प्रशाचन से फिक्षा के साथ साथ आपको swing भी ऐसे नड़ाय लेने पड़ेंगे। जो गरीब लोग आप कहां काम कर रहे हैं, उनको यदी छुटी है, तो भी आप उनकी तंखा अवश्य दे दें। ऐसा मेरा आपसे अन्रोध है।